नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं pidilite industries के बारे में। इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ चुके हैं और भयानक गिरावट प्रॉफिट में दिखाई दे रही है। 94% का फॉल हमें यहाँ पर वाई ओ वाई बेसिस पे देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट 94% के आसपास गिर चुका है। तो क्या ये सही समय है इसमें से एग्जिट कर जाने का? क्या यहाँ पर हमें हमारा लॉस बुक कर देना चाहिए, निकल जाना चाहिए या फिर बने रहना चाहिए? इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो आप देख सकते हैं pidilite industries का लास्ट ट्रेड प्राइस है 1331 रुपीस, जो कि 1.29% ऊपर दिखाई दिया है। 52 वीक लो है 1185 रुपीस, जिससे ये 10-15% ही ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, जबकि अपने 52 वीक हाई 1709 से अच्छे खासे नीचे के लेवल हमें ये अवेलेबल है। अगर बात करें इसके वैल्यूएशन के बारे में तो कोई छोटी कंपनी नहीं है। मार्केट कैप है 67,000 करोड़ के आसपास की, पी रेशियो है 61.44, जबकि इंडस्ट्री का पी है 45.26, प्राइस टू बुक रेशियो है 15.16, डिविडेंड यील्ड है 0.53%, डिलीवरेबल्स की बात करें तो 36.85% की डिलीवरी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो अब चलिए देखते हैं इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कैसे आए हैं। हम pidilite industry के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स देखने वाले हैं, जहां पर रुपीस इन करोड़ में सारे फिगर्स दिए गए हैं। टोटल इनकम की बात करें तो टोटल इनकम बनकर आती है 897 करोड़ के आसपास, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा गिरती हुई नजर आ रही है और उससे भी ज़्यादा नीचे गिरती हुई नजर आती है हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस के मुताबिक। आप देख पाएंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी अच्छा खासा फॉल हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर बात करें यहाँ पर नेट प्रॉफिट के बारे में, यानी कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में, तो 15.82 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि ड्रास्टिक फॉल हमें देखने को मिलता है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस दोनों पे। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 94% का ड्रास्टिक फॉल हमें यहां पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कंपनी ने कुछ और डिटेल्स भी दी है कि the company has acquired 70% stake in equity shares of Tenax India Stone Products Private Limited Tenax from Tenax SPA Italy, thereby making Tenax a subsidiary of the company on 28 May 2020. Tenax Italy is the leading manufacturer of adhesives, coating, surface treatment chemicals and abrasives for the marble, granite and stone industry. Tenax is engaged in the sales, sales and distribution of Tenax Italy products for the retail market in India. तो यहाँ पर एक और यहाँ पर एक पॉजिटिव चीज़ दिखाई दे रही है, जो कि ये है कि कंपनी ने 70% स्टेक लिया है टेनेक्स इंडिया में, जो कि लीडिंग मैन्युफैक्चरर है एडहेसिव्स में, कोटिंग में, सरफेस में। आपको पता ही होगा pidilite industries भी एडहेसिव्स के लिए ही जानी जाती है, फेविकॉल के लिए जानी जाती है pidilite इंडस्ट्री, उसकी अनडिस्प्यूटेड मार्केट लीडर है।
तो यहाँ पर रिजल्ट्स को अगर हम समराइज़ करें तो यहाँ पर ओवरऑल रिजल्ट्स तो आपको पता ही है, अच्छे बिल्कुल भी नहीं आए हैं। 94 परसेंट का ड्रास्टिक फॉल हमें प्रॉफिट में देखने को मिल रहा है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इतने ज़्यादा ख़राब समय में भी जब लॉकडाउन चल रहा था, फिर भी हमें जो टोटल इनकम देखने को मिल रही है वो eighty nine eight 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 hundred and ninety seven crore देखने को मिल रही है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से एट सेवेंटी सेवन करोड़। तो यहाँ पर अच्छा खासा धंधा pidilite industries ने किया है। तो क्या चार्ट्स पर हम जाते हैं, देखते हैं क्या इसमें से एग्जिट कर देना चाहिए या फिर बने रहना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि जब मार्केट में भयंकर गिरावट बनी हुई थी तब 1200 का लेवल एज ए सपोर्ट दिखाई दिया। उसके बाद हमें तेज़ी दिखाई दी थी, लेकिन उसके बाद जो वीकनेस यहाँ पर नज़र हमें साफ-साफ आ रही है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे सारे मूविंग एवरेज के नीचे फिलहाल ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर बात करें इसके आज के कैंडल के बारे में तो वो एक बुलिश कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। आप देख पाएंगे इसने एक लो बनाया, उसके बाद अच्छी खासी रिकवरी दिखाई दी और जो ओपनिंग हुई थी उससे भी ऊपर ही हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। अगर बात करें यहाँ पर इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 16.71, यानी कि हाईली ओवरसोल्ड सिचुएशन में एमएफआई का नंबर जाता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर है 39.78। यहाँ पर ओवरसोल्ड सिचुएशन नहीं है, लेकिन यहाँ पर वीकनेस हमें साफ-साफ नजर आती है। लेकिन ओवरऑल यहाँ पर भी न्यूट्रल टू वीक कंडीशन ही दिखाई दे रही है। एमएसीडी के बारे में भी बात कर लेते हैं तो एमएसीडी में जो फिलहाल सिचुएशन दिखाई देगी, ऑफकोर्स यहाँ पर बियरिश क्रॉसओवर ही चलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन आज का जो यहाँ पर बार बनता हुआ नजर आता है वो ग्रीन कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। तो हम कह सकते हैं कि आगे थोड़ी सी सिचुएशन सुधरती हुई नजर आ सकती है। बाकी आगे क्या होता है ये तो आगे आने वाला समय ही बताएगा। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के लोअर हाफ में ही ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है, यानी कि मीडियन के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। लेकिन आज लोअर बैंड के नीचे स्टॉक ने जाने की कोशिश की थी, 1316 का लोअर बैंड है जिसके नीचे जाने की कोशिश की, लेकिन वापस हमें एक बाउंस बैक देखने को मिला और ऊपर ही क्लोजिंग देखने को मिली है। मीडियन की बात करें तो वो है 1370 का लेवल, अपर बैंड की बात करें तो वो है 1425 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर पिवट लेवल कैलकुलेट होकर आता है 1383 का लेवल, जिससे काफ़ी स्टॉक नीचे ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 1313 का लेवल, यानी कि करंट मार्केट प्राइस के बिल्कुल ही नज़दीक यहाँ पर हमें सपोर्ट लेवल दिखाई दे रहा है, जहाँ पर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यह सपोर्ट ले सकता है। और हमने देखा आज की जो कैंडल है वो भी एक पॉजिटिव कैंडल बनती हुई नजर आती है। उससे भी नीचे जाए तो 1270 का लेवल हमें यहाँ पर दिखाई देता है। ऊपर के लेवल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर 1426 का लेवल दिखाई दे रहा है। हालांकि काफ़ी ज़्यादा पहले भी रेजिस्टेंस हमें फेस करने पड़ेंगे, जिसके बारे में आगे हम बात करने वाले हैं। ऑल टाइम चार्ट पर चलते हैं, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कैसी मूवमेंट स्टॉक ने हमें बना कर दी है। तो आप देख पाएंगे स्टॉक ने धमाकेदार मूवमेंट बना कर दी है, मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। कभी भी ज़्यादा डीप करेक्शन हमें स्टॉक में देखने को नहीं मिलता है। जब भी करेक्शन देखने को मिलता है तो ये अपने ट्वेंटी मंथ्स के ये में, जो कि है इसका येलो लाइन, वहाँ पर ही स्टॉक सपोर्ट ले लेता है और वापस हमें तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। और अगर बात करें इसके करंट 20 मंथ्स का ये में जो कैलकुलेट होकर आता है वो है करंट मार्केट प्राइस के बिल्कुल ही नज़दीक 1330 के आसपास ही नजर आता है। आप देख पाएंगे उसी के आसपास स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ फिलहाल नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं पोजीशंस के बारे में। तो अगर आपने बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बनाकर रखी है, आप अभी लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है यहाँ पर टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एग्जिट के बारे में तो सोचना ही नहीं है। One of the market leader नहीं, ये अनडिस्प्यूटेड मार्केट लीडर है एडहेसिव इंडस्ट्री की। और इसके जो हमें एक्सपांशन के प्लान्स दिखाई दे रहे हैं, जो हिसाब से इतने कोविड नाइन्टीन के टाइम्स में भी हमने देखा कि इन्होंने टेन एक्स में सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग ले ली है, तो ये बता दिए कि कितनी ज़्यादा एग्रेसिव है कंपनी ग्रोथ को लेकर। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए नो डाउट बहुत ही अच्छी कंपनी है। यहाँ पर इतनी बुरी सिचुएशन ने भी अच्छा खासा इसने फिर भी रेवेन्यू जनरेट किया है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। तो यहाँ पर लॉस बुक करने का रीज़न मुझे बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। और अगर बात करें यहाँ पर आपने नीचे पोजीशन बनाकर रखी है, आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो प्लीज़ कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो भी मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पर अभी फ़िलहाल होल्ड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक रिवर्सल हमें दिखाई दे सकता है। क्योंकि हमने देखा कि आज की जो कैंडल है वो भी एक बुलिश कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो इंडिकेटर्स बताते हैं ओवरसोल्ड सिचुएशन दिखाई देती है। बॉलिंजर बैंड के काफ़ी समय से लोअर बैंड के हाफ में ट्रेड कर रहा है। और वॉल्यूम भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि आज यहाँ पर बाइंग वाली सिचुएशन हमें दिखाई दी है, जो कि बता दी है कि अच्छी खासी इंस्टीट्यूशनल बाइंग हमें दिखाई दे रही है। काफ़ी समय के बाद स्ट्रॉन्ग बाइंग सिचुएशन हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। और यहाँ पर अगर बात करें फ्रेश बाय के बारे में तो करंट मार्केट प्राइस के आसपास ही आपको यहाँ पर लेना चाहिए, जबकि आज का जो लो बना था वो था 1303 के आसपास शायद बना था, मैं कंफर्म नहीं हूँ। लेकिन Telegram Channel पे मैंने अपडेट किया था कि 1317 पर मैंने अपडेट किया था कि उस प्राइस पर इसमें फ्रेश पोजीशन बनानी चाहिए, चाहे आप एग्रेसिव इन्वेस्टर ही क्यों ना हो या एक्टिव इन्वेस्टर हो या फिर पेशेंट इन्वेस्टर ही क्यों ना हो, लेकिन ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा है। आपने अगर Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया, एग्रेसिव इन्वेस्टर और active investor current market price पे ही पोजीशन बना सकते हैं। काफ़ी समय से कह रहा हूँ 1350 का जो लेवल है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए एग्रेसिव इन्वेस्टर्स बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। पहले भी स्टॉक ने इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया और वापस हमें तेज़ी भी दिखाई थी। और साथ ही साथ अगर जो लोग फिलहाल वेट करना चाहते हैं, पेशेंस रखना चाहते हैं, कंजर्वेटिव इन्वेस्टर होते हैं, काफ़ी लोग वेट करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी लेवल्स मैं ज़रूर बताऊंगा। तो वो लेवल है 1280 के आसपास का लेवल, क्योंकि हमने देखा है कि वहां पर स्टॉक का हमें दूसरा पिवट पॉइंट दिखाई देता था। पिवट पॉइंट का जो दूसरा सपोर्ट था वो 1270 के आसपास बनकर आता है। तो 1280 के आसपास अगर आपको स्टॉक दिखाई देता है तो वहां पर आप investing के बारे में सोच सकते हैं। बाकी स्टॉक धमाकेदार है, तो यहाँ पर एग्जिट के बारे में तो बिल्कुल भी नहीं सोचना है, लॉस बुक करने के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, लॉन्ग टर्म के लिए बने रहना है। बल्कि यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई देता है, तो यहाँ पर आप क्वांटिटी ऐड करने के बारे में, फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने के बारे में भी सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.